नमस्कार मैं हूँ प्रग्या बिहारी न्यूज में आपका स्वागत है आज है 20 अप्रेल दिन गुड़ुवा खब्रों के ओर बढ़ने से पहले एक नजर स्जुर्ख्यों पर तेज धूप और लुको लेकर स्वास्ते विभाग ने जारी किया नर्देश बिहार में आसे शिर्ख होगी गेहूं की सरकारी खड़ी चार साल के सनातक में आसे होगे कोर्स स्ट्रक्चर सुखार और बार को लेकर सियर मितीश ने की हाई लेवल बैठक IPL 2023 पंजाब के सामने बैंगलुडू के के आर के सामने होगी दिल्ली की परिक्षा अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों के ओर विस्तार से अब इस दिन तक करें CRPF के 9,712 पदों के लिए आविदन किंद्रे रिजर्ब पुरुजबल यानि की CRPF के द्वारा कॉंस्टेबल टेक्निकल और ट्रेट्समैन के कुल 9,712 पदों के लिए रिक्रूट में नोटिफिकेशन जारी किया गया था जिसके लिए आविदन करने की तारीख 25 अप्रेल तक नरधारित की गई थी लेकिन अब इसकी तारीख को बढ़ा कर दो मई तक कर दिया गया है यानि कि इच्चुक मेद्वार अब दो मई तक अधिकारिक भरती पोटल rct.crpf.gov.in पर जाकर इसके लिए आविदन कर सकते हैं इसके लिए अगर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करी तो मेद्वार को किसी मानिता प्राप्त बोर्ट से मैंट्रिक यानि की दसवी परिक्षा उत्यन होना और रिक्तियों से संबंधि ट्रेड में आई टी आई या संबंधि छित्र की समझ होनी अनिबारे है तेज धूप और लू को लेकर स्वास्त विभाग में जारी क्या नर्देश बिहार में लगातार मौसम में बदलाव देखा जारा है वहिस बदलते मौसम को लेकर लू और गर्मी को देखते वे स्वास्त विभाग अलर्ट मोड में है दरसल स्वास्त विभाग के ओर से राज्य में बढ़ रही गर्मी और लू के साथ गर्म हवा से होने वाले दुश प्रभावों को लेकर सभी जले के स्वास्त विभाग को एतिहात वरतने का नर्देश दिया गया है इसके साथ ही स्वास्त अंसानों में आविश्यक दवा आदि के उपलब्धता निश्चत करने के लिए विभाग के ओर से अडवाईज डे जारी की गई है अब की जानकारी के लिए बता दी कि स्वास्त विभाग के सचीव के सेंथिल द्वारा सभी सिविल सर्जिन को तयार रखने का अनरदेज दिया गया इसके साथ ही ही ट स्टोक को लेकर तयारी करने का अनरदेज भी दिया गया है बिहारी बोत्रे स्पेशन में आज हम बात करेंगे रतन राजपूत के बारे में रतन राजपूत का जन्म आज ही के दिन 1987 को हुआ था यह एक भारतियर टेलिवीजन अभिनेतरी और ब्लॉगर है जिन्हें जी टीवी पर अगले जना मोहिब बिटिया ही की जो में लाली के किरदार के लिए जाना जाता है बाद में उन्होंने महाभारत में अंबा और संतोसी मा में शंतोसी की भूमी का निभाई रतन ने 2006 में रावन के साथ अपने टेलिवीजन करियर की शिरवात की रतन राजपूत ने 2013 में रतन ने एक रियालिटी शो बिग बॉस साथ में भाग लिया और 28 दिन बाहर हो गई 2020 में लॉकडाउन के बाद रतन राजपूत ने अपना यूटूब चैनल स्रूर किया जहां वह अपनी यात्रा की कहानी साचा करती है रतन राजपूत लॉकडाउन वीडियो ने एंटरनेट पर धूम मचा दी और वब वीडियो प्रमुक समाचार पोर्टल द्वारा कवर किया क्या रतन राजपूत अपने 100 अगले जनब मोहें बित्या ही कीजो के लिए 2009 में जी रिस्ते अवार्स, इंडियन टेली अवार्स, इंडियन टेलेवीजन अकेडमी अवार्स और 2010 में गोल्ड अवार्स से समानित की जा चुकी है बिहार में आज से शुरू होगी गेहों की सरकारी खरीद बिहार में गेहों की सरकारी खरीद की शुरुवात वर्स 2023 के लिए आज से यानि की 20 सप्रेल से शुरू होने वाली है जो कि 31 मई तक चलेगी पतादिक इस वर्ष यानि की 2023 से चौबस के लिए सरकार के ओर से 10 लाख मेट्रिक टन गिहूं की खरीद का लक्षे रखा गया है वही सरकार के ओर से गिहूं का समर्थन मुले 2125 रुपे प्रती कुईंटल नर्धारित किया गया है मालуш हो कि अगर हम पिछले वर्ष यान की 2022 से तेज में गिहूं के समर्थन मुले की बात करें तो उस दोरान समर्थन मुले 2125 रुपे प्रती कुईंटल नर्धारित किया गया था इस तरह पिछले साल की तुनला में इस साल गीहूं के समर्थन मुल्ले में सरकार की ओर से 10 रुपे का इजाफा किया गया है आपकी जानकारी के लिए बता देग गीहूं खरीदने के 18 घंटे के अंदर कसानों को PFMS के माध्यम से पैसे दिये जाएंगे चार वर्षी एंटिग्रेड़ बीएड दो हजार तेज के लिए आवेदन आसे अगर आप ही चार वर्षी एंटिग्रेड़ बीएड करने के एक्चुक है तो यहां खबर आपके लिए है बता दे कि चार वर्षी एंटिग्रेड़ बीएड दो हजार तेज के लिए आस से आव इसके साथ ही अभिर्थियों के लिए एक हल्प लाइन नमबर 943-1-041694 भी जारी किया गया है जिस पर अभिर्थी कॉल करके जानकारी हासिल कर सकते हैं आपके जानकारी के लिए बता दे कि आप विलम सुल किसा 13-18 माई तकावेदन में हुई किसी प्रकार की त्रूटी में सुधार करवा सकते हैं वहीं एर्मिट कार 22 माई को जारी की जाएगी और इसकी परिचा 27 माई को आयुजित की जाएगी बिहारी परिटन में आज हम बात करेंगे बिम्बिसार कारागार के बारे में आमरंग करते रहें यहां कारावास एक एतिहास एक अस्थल है बिम्बिसार कारागार बिहार राजी के समर्द अधी का प्रमान है यहां पर आपको कारागार के अवशीज देखने के लिए मिलते हैं यह जगा खूबसूरत है और चारों तरफ से जंगल से घिरी हुई है साथ तरह के कोर्स प्रसावित किये गए हैं और इसके सभी आठ सेमस्टर में कुल क्रिडिट अंग 160-180 के भी संभावित रखे गए हैं कि जानकारी के लिए बता दे कि जिस तरह के कोर्स के स्ट्रक्चर होने के उमीद की जा रही है उनमें मेजर या कोर्स सबजेक्ट मसलन गनीत भुगोल और विज्ञान आदी माइनर या जनरिक कोर्स या वेकलपिक कोर्स योगिता समवर्धन करने वाले कोर्स कोशल बढ़ा के रिमान को 15 दिनों के लिए और बढ़ा दिया गया है मालिम हो कि मनिश कर्षप के वकील के द्वारा कोर्स से मांग की गई थी कि मनिश कर्षप में खिलाफ चल रहे अलग-अलग राजियों में मुकदमें को क्लब कर दिया जाए लेकिन कोर्ट के द्वारा राहत देने से वे कहा गया कि किसी कठोर कारवाई से फिलहार राहत के लिए नर्देश नहीं दी जा सकते इसके साथ ही कोट के द्वारा केंद्र बिहार और तमलनारु सरकार को नोटस भी भेजा गया है पता दे कि मामले पर कोट के द्वारा अगले सुनवाई 21 अप्रेल को की जाएगी बिहार में 24 डिग्री का टॉर्चर बिहार में अप्रेल के महीने में गर्मी ने ऐसा रंग दिखाया कि ताप मान दिनों दन बरता जाड़ा है भारतिये मौसम विज्यान विभाग ने अगले दो दिनों के लिए पटना गया और अंगाबास समीत बिहार के कई जिलों में बिहार के मताबिक अगले दो दिन चलचलाती गर्मी के सितम के बीच गर्म हवाएं परिशान कर सकती हैं मौसम विभाग के मताबिक 20 अप्रेल तक 25 डिग्री के उपर पहुँचने की संभावना व्यक्त की गई है हाला कि संभावना यह भी जताई गई है कि 20 अप्रेल के बा पही बार बेटियों के दोरा जाहिर किया जा चुका है वहीं अब एक बार फिर इस बात को बिहार की सिमुलतला की रहने वाली जुही ने सचकर दिखाया है दरसल जुही के दोरा दिली के इंद्रा गांधी इंडोर स्टेडियम में आयोजित नेशनल कराड चैंपियंशिप में अपने अंडर 14 कर्टेगरी में रहस्थान के ओर से खिरते वे कांता वर्ग और कुमेते वर्ग में प्रतीद्वन्धियों को मात दे कर अपने नाम गोल्ड और सिल्वर मेडल किया गया है आपके जानकारी के लिए बता दे कि इस प्रतियोगिता में करीब 20 राजियों से 2000 से अधिक खिलारियों ने भाग लिया था जिसमें से एक जूही शामिल थी मालूमों कि से पहले भी जूही के दौरा रायस्थान स्टेट लेवल और 36 गर स्टेट लेवल में कास से पदक अपने नाम कर चुकी है वहीं जूही के सुपलब्दी पर जमुई पुलिस कप्तान शौरे सुम जमुई विधायक श्री असिस्टिंग समेथ कई लोगों के द्वारा सम्मानित किया गया है और बधाई दी गई है बहुत जल्दी राज्य के 465 मद्दे विध्यालियों के दोदो कुक्छाओं को स्मार्ट क्लास रूम में तबदील कर दिया जाएगा हलाके जिन कख्छाओं में समार्ट क्लास रूम की विवस्था की जाएगे उसकछा का चैयर नस्थानी अस्तर पर जरूर तो के अनुसार किया जाएगा दोदोग अक्षाओं को स्मार्ट क्लास्रूम में तब्दील किया जा चुका है सुखार और बार को लेकर सीम नितीश ने की हाई लेवल बैठक बीतेदल मुख्य मंत्रे नितीश कुमार के द्वारा अपने एक अने मार्ग सितलोग समवाद में एक समिक्षा बैठक की गई बता दे कि अब बैठक इसके साथी बार के खत्रों को कम क्या जा सके इसके लिए नदियों की गाद की उडाही एवं सिल्थ हटाने को लेकर तेजी से काड़े करे विल्चार ओपन के काड़े को भी और बढ़ा दिया जाए नगर विकास एवं आवास विवा नगर निकायों के नवनरवाचे जनप्रतिनीदियों को जल से जल प्रसक्षन करा दे ताकि उन्हें सभी दाइतों की जानकारी हो और बहतर समनवे स्थापित हो सके इसके साथ उन्होंने कहा कि सुषगर्मी जादा है इसलिए सिध्यान में रखते वे सभी तयारियों को पूरा करके रखे और लोगों को सचेत करे दरभंगा एयरपोर्ट के उरान योजना पर मंत्री संजय जहा ने उठाय सवार बिहार में हवाई सफर में लगातार बढ़ोतरी होती जा रही है ऐसे में दरभंगा से दिल्ली और मुंबई के किराए में और भी बढ़ोतरी हो रही है इसी को लेकर बीते दिन बिहार के जल संसाधन मंत्री संजय जहा के द्वारा उडान योजना का विरोध करते वे सवाल उठाये गया है। इसके बावजूद भी दरभंगा एरपोर्ट की तुन्ना में यहां के आने जाने का किराया कम है। लेकिन अब इन खबरों को लेकर खुद खिसारी लाल यादव के दोरा सब कुछ सपस्ट कर दिया गया है। दरसल बीते दिन खिसारी लाल यादव एक काडिक्रम में भाग लेने के लिए बिहार की राजदानी पटना पहुचे थे। जहां उन्होंने मीडिया के सवालों का जवाब देते वे अपनी राजनिती में आने को लेकर कहा गया कि अगर हर कोई राजनिती ही करेगा तो फिर हीरो कौन रहेगा। उन्होंने कहा कि उन्हें हीरो ही रहने दिया जाए। राजनिती को बड़े भाई लोग संभाल रहे हैं या कम थोड़े ही हैं। समिक्षा की जाएगी। इस दोरान आपर मुके सचीव के साथ बिहार राजे उच्छ सिक्षा परिशद के सिक्षा सलाकार प्रोफेसर एंके अगरवाल भी उनके साथ मौजूद होंगे। 24 के प्रस्तावित बजट में विश्विद्याले प्रिशासन के दोरा नैक मुल्यांकन की तयारियों पर 11 करोर रुपे खर्च करने का प्रापधान किया गया है। किदार्ना धाम यात्रा पर जाने से पहले जान ले दर्शन के यहनिया। अगर आप ही केदार्ना धाम की तर्थ यात्रा पर जाने वाले हैं तो यह खबर आपके लिए हैं बतादे के इस बार केदार्ना धाम यात्रा पर जाने की शिर्वाद 25 सप्रेल से होड़ी है। मालम हो कि उत्राखन सरकार के दोरा तै की गई सीमा के नुसार इस बार अधिक्तम 13,000 भक्त भगवान के दारनात के दर्शन कर पाएंगे। मतादे के रुद्र प्रया के डियेप मयूर दिक्षित के द्वारा दी गई जानकारी के नुसार इस बार तर्थ यात्रियों के लिए टोकन प्रनाली की शिर्वाद की गई है। पंचायत को दी गई है। प्लास्टिक और पानी के बोदलों के लिए क्यू आर कोर्स अबलागों किया जाएगा इसके साथ है इस बार यात्रियों को यात्रा के दोरान और भी कहीं सुधाएं मिलने वाली है। आपके जानकारी के लिए बता दे कॉंग्रेस ने अपने स्टार प्रजारकों की सूची में कुल 40 निताओं के नाम को शामिल किया है। बीजेपी से जेडियों ने मांगे इन सवालों के जवाब। गुजरात में साहिली सराब से मौत होने पर मुआपजा क्यों नहीं दिया गया। 142.86 करोड जनसंख्या के साथ देश में सबसे जादा आवादी वाला देश बन गया है। भारत के आवादी के मामले में नंबर एक पढ़ाने को लेकर केंद्रिय मंतरे गिराज सिंग के दौर अतंच कसा गया है। के और आज हम नंबर वन हो गया है। आज की सबसे बड़ी समस्य जनसंख्या व्श्पोर्ट है। इससे समाजिक समरस्ता ही नहीं। अंजल के कमिक का भी और सिब दवाब भारत पर होड़ा है। रसल गेराज सिंग के दौरा हमेशा जनसंख्या नियंतरन कानून लाने की मांग करती रही गई है। लेकिन आज जब भारत दुनिया का सबसे ज़ाद आवादी वाला देश्पन गया है तो गेराज के दौरा तंच कसा गया। IPL 2020 पंजाब के सामने बैंगलूरू के के सामने होगी दिल्ली की पड़क्छा। टीम ने अपने पिछले मैच में लखनाओ को खड़ाया है जबकि RCB चलनाई सूपर किंग्स के हाथों हार कर आ रही है लेकिन RCB के टीम फॉर्म में है इसलिए एक बेहदी दिल्चास मुकाबले की पूरी उम्मीद है। अधर सा 1712 में दिल्ली की गद्धी पर बैठा। अमेरिकी मीडिया ने 2002 में भारत के अगनी 5 मिसाइल के सफल परिक्षन पर कहा किसे भारत को उसके परोसी देश शीन के बडावर में खड़ा कर दिया है। प्रसद भजन, गाईका, जूथिका, रोयका जन्व 1927 में हुआ। बांसुरी बाद, पन्ना लाल घोस्त का निधन हुआ। आज के दिन को डॉक्टर हैनी में जर्म दवस, जोकी होमियप पैठीश चिक सा पदती के जर्म दाता है के रूप में मनाया जाता है। वालफ़न में आज हम बात करेंगे प्रधान मंतरी स्मार्टफोन योजना के बारे में सुसल मीडिया पर कहीं सुचना बारल होती है लेकिन सभी सच हो यह जरूरी नहीं है। इसे गरे में आज हम बात करेंगे प्रधान मंतरी स्मार्टफोन योजना के बारे में दरसल P.I.B. ने अपने ट्वीट में लिखा है कि सरकारी ब्लॉग नामक यूटूब चैनल के एक वीडियो में दावा किया गया है कि प्रधान मंतरी स्मार्टफोन योजना 2023 के तहत किं गए जानकारी के अनुसार पॉप्लर मेसेजिंग एप वाटसेप अपने एनिमिटेड इमोजी फीचर पर काम कर रहा है। भारत मना दुनिया का सबसे जादा आवादी वाला देश। पिछले साल यह अनुमान लगाया गया था कि अगले साल तक भारत की आबादी इतनी बढ़ जाएगी कि वचीन की आबादी को भी पीछे छोड़ देगा। आपकी जानकारी के बता देए कि संबन में बीते दिन NFPA की The State of World Population Report 2023 को जारी की है। इस रिपोर्ट का नाम आठ बीलियन लाइफ्स, इंफिनिट पॉसिबिलिटीज, तकीश फॉर राइट्स एड चॉइस है। आपकी जानकारी के बता देए कि इस वर्ष तीन सुरिग्रहन और तीन चंद्रग्रहन लगने वाले हैं। जिसमें से सबसे पहला ग्रहन वैशाख कृष्ण अमावश्या को में इस रासी में खगराज सुरिग्रहन लग रहा है। जानकारी के बता देए कि आज लगने वाले इस सुरिग्रहन का समय जोतीशियों के नुसार प्रात साथ पांच बजे से शुरू होगा जोकी दोपहर बाड़ा उन्तिस बजे तक जारी रहेगा। यानि कि इस सुरिग्रहन की कुल अबदी पाच घंटे चौबस मिनट तक रहेगी। हाला कि इस सुरिग्रहन भारत में दिखाई नहीं देगा जिस वज़े से भारत में सूतक काल माने नहीं होगा। मालू हो कि सुतक काल के दोड़ा जोतीशियों के नुसार किसी भी प्रकार के सुब कृत वर्जित रहते हैं। बता दे कि इसके बाद इस सुष का दूसरा सुरिग्रहन 14 ओक्टूबर होगा। आज लगने वाला या सुरिग्रहन कंकना कृती सुरिग्रहन होगा। बीदेदल आपमादरा पूछे का सवाल का आपड़ों में से बहुत लोगों अपने चवाब हमें अमारी कमेंट सेक्शन बोक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंनी हमादरा पूछेगा सवाल का जवाब दिया है, उनके नाम है, बिट्टु कुमार राज, मलन कुमार, मुट्टु रंगीला, सोनो कुमार, अजैस सर्मा, रंजीत मिश्रा, रवी कुमार रा, मुहम्मद तौसी फ्रेजा, पंकज कुमार दास, वीद प्रकास, इनन नोगोलु कुमार, सुदामा कुमार चोहान, अनवर करीम खान, पंकज कुमार, राजीव कुमार, इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर, आज का सवाल है, आपके अनुसार, बढ़ती आबादी को नियंतरत करने के लिए, सरकार को क्या-क्या कदम उठाने चाहिए, आपना जवाब हमें मारे कमार्ण सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं, आज के लिए इतना ही बिहार के तमाम कबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें बिहारी नियूस, और साथ ही अगर आप यूटूब से देख रहें चानल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेस्बूक से देख रहें तो पेस को फॉलो करना ना भूले, थानेवाद!